Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। magnet brains आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है, यानी कि आप यहाँ पर किसी भी क्लास में हो, कोई भी सब्जेक्ट की आपको परेशानी हो, आप यहाँ आकर फ्री में उस समस्या का समाधान लेकर जा सकते हैं। आपको कोई भी वीडियो देखना है उसके लिए आपको ना ही कोई पेमेंट करना है, ना कोई कूपन खरीदना है और ना ही किसी तरह के पैकेज को परचेज करना है। बस आप अपने वीडियो, जो भी आपको समस्या है उस टॉपिक से रिगार्डिंग आप अपना वीडियो देख लीजिए और आप अपनी समस्या का हल ले लीजिए, वो भी 100% फ्री में। magnet brains अब आपके लिए बुक्स और ई बुक्स भी लेकर आया है ताकि आपकी पढ़ाई काफ़ी अच्छे से हो सके। ये बुक्स आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक के सभी क्लासेस की और सभी सब्जेक्ट की मिल रही हैं। इसमें कंटेंट हमने आपको बहुत ही उम्दा दिया है और साथ ही साथ हम यहाँ पर ये कोशिश कर रहे हैं कि आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आए, तो इसलिए यहाँ हमने बुक को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है। अब ये कैटेगरीज कैसी हैं, जैसे हम थ्योरी पढ़ते हैं किसी भी टॉपिक को या किसी भी चैप्टर की थ्योरी पढ़ते हैं तो एक बुक में आपको पूरी थ्योरी बुक रहेगी। दूसरी, जैसे हमने चैप्टर्स में एमसीक्यूज़ पढ़े हैं तो पूरी एक बुक हमारी एमसीक्यूज़ बुक रहेगी। उसी तरह हम सैम्पल पेपर करते हैं, हम चैप्टर वाइज रिवीजन करते हैं, तो इन सब की अलग अलग बुक आपके लिए अवेलेबल है। अब सवाल उठता है कि ये बुक्स आपको मिलेंगी कैसे, तो इन बुक्स को प्राप्त करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म दिया गया है, आप इस फॉर्म को फिल कर दीजिए। तो जैसे ही आप फिल करके इसको सबमिट करेंगे, हमारी टीम आपसे कॉन्टेक्ट करेगी इसके रिगार्डिंग। तो इस तरीके से आपको जब ये बुक्स मिल जाएंगी तो आपके लिए ये पढ़ाई बहुत ही आसान और आसान होती चली जाएगी। तो आते हैं आज के वीडियो पे। जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि हम आज मैग्नेट ब्रेन टेस्ट पेपर आपके लिए लेकर आए हैं। ये क्लास 3rd से 12th तक सभी सब्जेक्ट में अवेलेबल कराए जा रहे हैं आपको, वो भी 100% फ्री। जैसे अभी तक आप सारे वीडियो हमारे फ्री देखते आए हैं, वैसे ये टेस्ट पेपर भी आपके लिए फ्री है। तो टेस्ट पेपर हम क्यों करा रहे हैं? देखिए, एग्ज़ाम हो, हमारे टेस्ट हो, इंटरनल रिवीजन्स हो, तो हर रूप में हमारे सामने क्वेश्चन पेपर रखे जाते हैं। तो इन क्वेश्चन पेपर को हमारे लिए करना आसान हो जाए, इसलिए हम अगर पहले से प्रैक्टिस कर लें तो बहुत आसान रहता है। तो इसीलिए हर चैप्टर के हम अलग अलग आपके लिए टेस्ट पेपर लेकर आ रहे हैं। तो अभी तक हम कई चैप्टर्स कर चुके हैं और आगे और भी चैप्टर करेंगे। तो देखते हैं कि आज हमारी कौन सी क्लास है और कौन सा सब्जेक्ट है। तो आज हमारी क्लास है 10th Hindi course A, book है kshitij भाग 2 का गद्य खंड। तो kshitij की हमारी बुक जो दो खंडों में विभक्त है, उसके गद्य खंड का अध्याय है sanskriti.
sanskriti, संस्कृत व्यक्ति, सभ्यता, इन सब चीज़ों में हमें बहुत ज़्यादा कुछ मतलब समझ में नहीं आता था। तो जब हमने ये चैप्टर पढ़ा तो काफ़ी हद तक हम इन सारी चीज़ों के, इन सारे डाउट से हम थोड़ा फ्री हो गए। क्या होता है ये थोड़ा थोड़ा हमारी समझ में आने लगा। अब हमको कितना समझ में आया क्या नहीं आया, तो इसको हम एक टेस्ट दे लेते हैं, जल्दी से हमारे समझ में आ जाएगा। तो क्वेश्चंस तो आपको मिल चुके हैं, तो चलिए फटाफट अब इनको सॉल्व करते हैं। इस टेस्ट पेपर में आपके सामने ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों ही तरह के क्वेश्चंस रखे गए थे। तो अब इसमें हम सबसे पहले जो करने वाले हैं वो है हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो सबसे पहले हमारे सामने आ रहा है गद्यांश, यानी कि एक गद्यांश है, उसको हम पढ़ेंगे, फिर उस पर आधारित प्रश्नों को हल करेंगे। तो याद रखिए, जब भी गद्यांश आए हमेशा कोशिश करिए कि गद्यांश को एक ही बार में पढ़ने की कोशिश कीजिए, एक ही बार में समझ में आए। तो अब ये आप बोलोगे कि हमको नहीं समझ में आता, तो इसको तरीका सिर्फ यही है कि आप जितने ज़्यादा गद्यांश को सॉल्व करेंगे आपकी ये समस्या उतनी जल्दी हल होगी, क्योंकि यहाँ पर सारा खेल कंसंट्रेशन का है। आप जितना ज़्यादा ध्यान से गद्यांश को पढ़ते हैं उतनी जल्दी आप सारे आंसर्स को सॉल्व करते हैं। और ये चीज़ प्रैक्टिस पर डिपेंड है, आप जितना प्रैक्टिस करते जाओगे गद्यांश आपको उतनी अच्छे अच्छे से समझ में आते जाएंगे। तो चलिए पढ़ते हैं इस गद्यांश को। एक संस्कृत व्यक्ति किसी नई चीज़ की खोज करता है, किंतु उसकी संतान को वह अपने पूर्वज से अनायास ही प्राप्त हो जाती है। जिस व्यक्ति की बुद्धि ने अथवा उसके विवेक ने किसी भी नए तथ्य का दर्शन किया, वह व्यक्ति ही वास्तविक संस्कृत व्यक्ति है। और उसकी संतान जिसे अपने पूर्वज से वह वस्तु अनायास ही प्राप्त हो गई, वह अपने पूर्वज की भांति सभ्य भले ही बन जाए, संस्कृत नहीं कहला सकता। एक आधुनिक उदाहरण लें, न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किया, वह संस्कृत मानव था। आज के युग का भौतिक विज्ञान का विद्यार्थी न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण से तो परिचित है, लेकिन उसके साथ उसे और भी अनेक बातों का ज्ञान प्राप्त है जिनसे शायद न्यूटन अपरिचित रहा। ऐसा होने पर भी हम आज के भौतिक विज्ञान के विद्यार्थी को न्यूटन की अपेक्षा अधिक सभ्य भले ही कह सकें, पर न्यूटन जितना संस्कृत नहीं कह सकते। तो देखिए, अब यहाँ पर संस्कृत व्यक्ति का तात्पर्य क्या है। अगर कोई भी नई चीज़ की खोज करता है तो वो क्या कहलाता है, संस्कृत व्यक्ति कहलाता है। अब जैसे मान लीजिए न्यूटन ने खोज किया, अब उसके बच्चों को वो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत क्या हुआ, वो तोहफे के रूप में मिला, क्योंकि इसकी खोज तो न्यूटन कर चुका था। अब न्यूटन क्या कहलाया, संस्कृत व्यक्ति कहलाया। क्यों? क्योंकि उसने खोज करी थी। लेकिन इधर उसके जो उसके जो क्या कहते हैं आगे आने वाली पीढ़ी है वो क्या है, वो संस्कृत नहीं कहलाएगी। क्यों? क्योंकि उसने खोज नहीं करी, उसे तो ये सब चीज़ें गिफ्ट रूप में मिल गई। अब उसने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत के साथ बहुत सारी और भी चीज़ों को गुरुत्वाकर्षण के साथ जोड़ के पता कर लिया, लेकिन तब भी वो संस्कृत व्यक्ति नहीं कहलाते हैं। तो चलिए अब इस गद्यांश पे प्रश्न क्या है, संस्कृत व्यक्ति कौन है? जो संस्कृत बोलता है, जो सभ्य होता है, जो किसी नई चीज़ की खोज करता है, जो सदा सत्य बोलता है। तो सही क्या है? जो किसी नई चीज़ की खोज करता है। अपने पूर्वजों से अनायास ही कुछ प्राप्त करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? अपने पूर्वजों से कोई चीज़ अगर अनायास प्राप्त हो जाए तो क्या कहलाता है? संस्कृत व्यक्ति, सभ्य व्यक्ति, संभ्रांत व्यक्ति या विद्वान व्यक्ति। अब हमें हमारे पूर्वज से अगर वो चीज़ प्राप्त हो जाए तो हम क्या कहलाएंगे? हम कहलाएंगे सभ्य व्यक्ति। गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किसने किया? अभी हमने पढ़ा, न्यूटन ने किया। भौतिक विज्ञान के विद्यार्थी न्यूटन जितने संस्कृत क्यों नहीं हो सकते? क्या कारण है कि न्यूटन संस्कृत व्यक्ति कहलाया, मगर भौतिक विज्ञान के जो विद्यार्थी हैं जो अब गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को पढ़ते हैं मगर वो संस्कृत नहीं कहलाते? कारण क्या है? न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किया, भौतिक विज्ञान के विद्यार्थियों ने उसे आगे बढ़ाया, आविष्कार करता ही संस्कृत व्यक्ति होता है। तो सही क्या है? यहाँ पे हम बोलेंगे ये सारे ही कथन सत्य हैं। sanskriti में एक प्रत्यय जोड़कर नया शब्द बनाइए। तो sanskriti में अगर एक प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? सांस्कृतिक। ये हमारा सेकंड वाला सही है। अब हमारे पास आ रहा है हमारा दूसरा गद्यांश, इसको भी हम ध्यान से पढ़ते हैं। जो शब्द सबसे कम समझ में आते हैं और जिनका उपयोग होता है सबसे अधिक, ऐसे दो शब्द हैं सभ्यता और sanskriti. इन दो शब्दों के साथ जब अनेक विशेषण लग जाते हैं, उदाहरण के लिए जैसे भौतिक सभ्यता और आध्यात्मिक सभ्यता, तब दोनों शब्दों का जो थोड़ा बहुत अर्थ समझ में आया रहता है वह भी गलत सलत हो जाता है। क्या यह एक ही चीज है अथवा दो वस्तुएं हैं? यदि दो हैं तो दोनों में क्या अंतर है? हम इसे अपने तरीके से समझने की कोशिश करें। कल्पना कीजिए उस समय की जब मानव समाज का अग्नि देवता से साक्षात नहीं हुआ था, यानी कि जब आग का आविष्कार नहीं हुआ था। आज तो घर घर में चूल्हा जलता है। आज क्या है, हम सभी लोग जानते हैं घर घर में चूल्हा है। जिस आदमी ने पहले पहल आग का आविष्कार किया होगा वह कितना बड़ा आविष्कार करता होगा। अथवा कल्पना कीजिए उस समय की जब मानव को सुई धागे का परिचय न था।
जिस मनुष्य के दिमाग ने पहले पहल बात आई होगी कि लोहे के टुकड़े को घिसकर उसके एक सिरे में छेद और छेद में धागा पिरोकर कपड़े के दो टुकड़े एक साथ जोड़े जा सकते हैं, वह भी कितना बड़ा आविष्कार करता रहा होगा। तो यहाँ पर संस्कृति और सभ्यता के उहापोह को दिखाया गया है और साथ ही यहाँ पर दो चीज़ों के नए आविष्कार के बारे में हमें बताया गया, वो था अग्नि और सुई और धागे के बारे में। अब इस पे आधारित प्रश्न है, कौन से शब्द सबसे अधिक उपयोग होते हैं? सभ्यता, संस्कृति, सभ्यता और संस्कृति या भौतिक सभ्यता। तो जो सबसे अधिक इस्तेमाल होते हैं वो हैं सभ्यता और संस्कृति। सभ्यता और संस्कृति क्या है? दोनों एक ही चीज है, दोनों अलग अलग है, दोनों में कोई संबंध नहीं है, दोनों में गहरा संबंध है। तो सही क्या है कि दोनों में गहरा संबंध है। किसमें? संस्कृति और सभ्यता में। लेखक ने बड़ा आविष्कार करता किसे माना है? सभ्यता का विकास करने वाले को, आग का आविष्कार करने वाले और सुई धागे का आविष्कार करने वाले को, आधुनिक विज्ञान के आविष्कार करता, चांद पर पहुंचने वाले को। तो हमारे लेखक ने सबसे बड़ा आविष्कार करता किसको माना? जिसने आग का आविष्कार किया और जिसने सुई और धागे का आविष्कार किया। ये सही ऑप्शन है। नेक्स्ट है, भौतिक सभ्यता का संबंध किससे है? भौतिक सभ्यता हमने पढ़ा ना, तो इसका संबंध किस चीज से है? धर्म से, हमारे रहन सहन खान पान से, हमारे भूतकाल से, हमारे भविष्य से। तो भौतिक सभ्यता का तात्पर्य है हमारे रहन सहन व खान पान से, यानी कि हम किस तरीके से रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, ये हमारी भौतिक सभ्यता कहलाती है। लेखक ने सुई बनाने वाले को बड़ा आविष्कार करता क्यों माना है? उन्होंने क्यों कहा कि सुई बनाने वाला बहुत बड़ा आविष्कार करता है? इसका क्या कारण था? क्योंकि तब से मनुष्य सर्दी से बचाव करना सीख गया, क्योंकि किसी ने सुई नहीं बनाई थी। सुई बनाना बहुत बड़ा आविष्कार था। सुई बनाने वाले को बड़ा आविष्कार करता कहा जाता है। तो सही ऑप्शन क्या है? क्योंकि सुई बनाने के बाद जो है मनुष्य ने सर्दी से बचाव करना सीख लिया था। अभी तक तो क्या था, वो सुई कहते हैं ऐसे ही खालों को उधेड़ के और उनको ऐसे करके ओढ़ लिया करता था, लेकिन जब उसने सुई धागे का आविष्कार कर लिया तो उनको पिरो कर जो है उसने अपने वस्त्र बनाने शुरू कर दिए जिनको वो पहनने लगा। तो इस तरीके से उसने सर्दी से अच्छी तरह से बचाव कर लिया। देखिए, एक शॉल के ओढ़ने से और एक टाइटली वार्म कपड़ा पहनने से फर्क हो जाता है। तो इसलिए बोला गया कि सुई धागा का आविष्कार करने वाला सबसे बड़ा आविष्कार करता है। अब इस प्रश्न के साथ हमारे यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न खत्म हो जाते हैं। अब हमारे वर्णनात्मक प्रश्न शुरू होते हैं। वर्णनात्मक प्रश्न में मैं हर उसमें आपको बता रही हूँ कि आपके लिखने और हमारे लिखने में फ़र्क होगा, तो उससे लेकर आप बिल्कुल परेशान नहीं होइएगा, लेकिन आपके क्वेश्चंस के आंसर्स मैच करने चाहिए, ये मस्ट है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं।
पहला हमारा प्रश्न है वर्णनात्मक का और प्रश्न पत्र का 11वां प्रश्न है। न्यूटन को संस्कृत मानव कहने के पीछे कौन से तर्क दिए गए हैं? न्यूटन द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों एवं ज्ञान की कई दूसरी बारीकियों को जानने वाले लोग भी न्यूटन की तरह संस्कृत नहीं कहला सके, क्यों? अब न्यूटन ने आविष्कार किया इसलिए वो संस्कृत व्यक्ति कहलाया, मगर जिनको गुरुत्वाकर्षण का पता चल चुका था, ठीक है, न्यूटन ने तो आविष्कार किया था गुरुत्वाकर्षण का, उनको पता चला, लेकिन जब उसके आने वाली आगे पीढ़ियों को तो क्या था, जैसे भौतिक विज्ञान के आज के स्टूडेंट हैं तो उन्हें गुरुत्वाकर्षण का पता तो न्यूटन के द्वारा पता चल गया, न्यूटन ने खोज कर ली थी। आज क्या है, भौतिक विज्ञान के वो विद्यार्थी जो उस पर और भी नई चीज़ें एक्सपेरिमेंट करके चीज़ों को जान रहे हैं, वो संस्कृत नहीं कहलाते। भले ही वो न्यूटन से ज़्यादा ज्ञान रखते हैं, मगर उन्होंने किसी चीज़ का आविष्कार नहीं किया है, इसलिए वो संस्कृत व्यक्ति नहीं कहलाते हैं। देखिए क्या है, न्यूटन को संस्कृत मानव कहने के पीछे यह तर्क दिया गया है कि न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत संबंधी नए तथ्य का दर्शन किया, मतलब उसने कोई नई चीज निकाल कर रखी थी हमारे सामने और इस सिद्धांत की खोज करी। नई चीज की खोज करने वाला न्यूटन संस्कृत मानव था। कुछ लोग न्यूटन की पीढ़ी के हैं, वे न्यूटन के सिद्धांत को जानने के अलावा अन्य बहुत सी अन्य बातों को का ज्ञान रखते हैं। कहने का मतलब है न्यूटन ने तो गुरुत्वाकर्षण, लेकिन आगे आने वाली पीढ़ी ने उससे भी ज्यादा चीजों को जाना समझा, जिनसे न्यूटन सर्वथा अनभिज्ञ था। परंतु उन्हें संस्कृत मानव इसलिए नहीं कहा जा सकता है क्योंकि उन्होंने न्यूटन की भांति किसी नए तथ्य का आविष्कार नहीं किया। ऐसे लोगों को संस्कृत मानव नहीं बल्कि सभ्य मानव कहा जाता है। मतलब हम किसी की खोजी गई चीजों पर और सारी चीजें पता करेंगे तो हम सभ्य कहलाएंगे, अगर हम कोई नई चीज की खोज कर देते हैं तो हम संस्कृत मानव कहलाएंगे। सभ्यता और संस्कृति जैसे शब्द और भी भ्रामक कब बन जाते हैं? कब बन जाते हैं? जब उनके साथ और नए शब्द जुड़ जाते हैं। जैसे हमने बताया था भौतिक सभ्यता, आपकी आध्यात्मिक सभ्यता, जब ये सारे शब्द जुड़ जाते हैं तो ये शब्द और भी ज्यादा भ्रामक हो जाते हैं, क्योंकि एक तो पहले नहीं समझ में आया और दूसरे तो ये और डिफिकल्ट वर्ड जुड़ जाने से हमारे ज्ञान का और ज्यादा परेशान खड़े कर हो जाती है। सभ्यता और संस्कृति जैसे शब्द तब और भी भ्रामक बन जाते हैं जब इन शब्दों के साथ आध्यात्मिक, भौतिक विशेषण आदि जुड़ जाते हैं। ऐसी स्थिति में इनका अर्थ गलत हो जाता है। एक तो पहले ही हमारे लिए संस्कृति शब्द जो है वो क्लियर नहीं था, उसमें और शब्दों का जुड़ना हमारे लिए और ज्यादा समस्याओं को खड़ा कर देता है। आग के आविष्कारक को बड़ा आविष्कारकर्ता क्यों कहा जाता है? आग का आविष्कार करने वाले को क्यों कहा जाता है? क्योंकि भाई आग से ही आजकल हमारी सारी चीजें चलती हैं, हमने ये देखा। आग का आविष्कारक को बड़ा आविष्कार करता इसलिए कहा गया क्योंकि आग के आविष्कार ने मनुष्य को सभ्य बनने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। पहले तो हम कच्चा ही खा लेते थे, होता था ना, कच्चा खाना खाते थे। फिर क्या हुआ, जब आग का आविष्कार हुआ तो पका कर खाने लगे। तो एक तरीके से हम धीरे धीरे हमारी सभ्यता विकसित होने लगी।
इससे एक ओर मनुष्य के पेट की ज्वाला शांत हुई तो दूसरी ओर उसे प्रकाश और ऊष्मा भी मिली। तो अब देखिए, आग के एक आविष्कार से बहुत सारी चीजें हुई। अब यहाँ पर आप हम सिर्फ खाना नहीं बना रहे, आप देखेंगे बहुत सारे कल कारखानों में लोहे का तपना, ये सारी चीज़ें आग से ही मुमकिन हो पा रही हैं। तो हमारी सभ्यता का विकास इस आग के कारण ही संभव हो पाया है। संस्कृति और सभ्यता क्या है, अब हमको ये समझाना है संस्कृति और सभ्यता। देखिए, संस्कृति एक संस्कृत मनुष्य की वह योग्यता, प्रेरणा अथवा प्रवृत्ति है जिसके बल पर वह किसी नए तथ्य का दर्शन करता है। तो संस्कृति क्या है? वो योग्यता, उसके अंदर की वो क्वालिटीज हैं जिससे वो नई, जिसकी प्रेरणा लेकर जिससे वो नई चीजों की खोज करता है, इसको बोलते हैं संस्कृति। इस संस्कृति के द्वारा मानव के लिए कल्याणकारी आविष्कार कर जाता है तो मनुष्य को सभ्य बनाने में सहायता करता है, वही सभ्यता है। कहने का तात्पर्य क्या है, हमारे अंदर हम जिस चीज़ से इंस्पायर होकर किसी नई चीज़ की खोज करते हैं तो वो इंस्पिरेशन क्या है, संस्कृति है। अब जब हमने कई नई चीज़ की खोज कर ली तो उससे क्या हुआ, हम थोड़े से सभ्य बन गए, तो वो क्या कहलाई, हमारी सभ्यता कहलाई। ठीक है, जैसे अब आप इसको ऐसे समझो, अब आग का आविष्कार करने वाले व्यक्ति को आग का आविष्कार करने के लिए जो प्रेरणा मिली वो थी संस्कृति। अब मान लीजिए उसको कच्चा खाना खाना पड़ रहा था, उसे अच्छा नहीं लग रहा था, ठंड लग रही थी, तो इन सब चीज़ों से बचाव के लिए जी उसे जो प्रेरणा मिली, मान लीजिए उसके बच्चे बहुत परेशान थे या उसका परिवार बहुत परेशान था, कोई बीमार था, तो इन सब चीज़ों से उसे प्रेरणा मिली और उसने आग का आविष्कार किया। तो वो जो प्रेरणा थी वो क्या थी, संस्कृति थी। अब जब उसने आविष्कार कर लिया तो क्या हुआ, उसके पूरे परिवार ने जो है कच्चा खाना छोड़ दिया, वो पकाकर खाना खाने लगे, उनका ठंड से बचाव हो गया, उनको रोशनी मिलने लगी रात में। तो अब क्या हुआ, उनके रहन सहन के तरीके में फर्क आने लगा। ठीक है, पहले जैसे रह रहे थे और अब जैसे रह रहे हैं, तो उसमें क्या हुआ, उनकी सभ्यता में सुधार हुआ, यानी कि उनके रहन सहन के तरीके में सुधार हुआ। तो ये क्या हुआ, सभ्यता में प्रगति हुई, वो सभ्य मानव बने और ये कहलाई उनकी सभ्यता। एक संस्कृत मानव और सभ्य मानव में क्या अंतर होता है? संस्कृत मानव किसी नई चीज की खोज करता है और उसके आगे आने वाली पीढ़ी उन खोजों से लाभ प्राप्त करती है या उनसे जुड़े और नए तथ्यों की खोज करती है, तो वो कहलाते हैं सभ्य मानव। एक संस्कृत मानव वह है जो अपने ज्ञान एवं बुद्धि विवेक से किसी नए तथ्य का दर्शन और आविष्कार करता है। इसके विपरीत सभ्य मानव वह है जो इन आविष्कारों का उपयोग करके अपना रहना सुधारता है और सभ्य बनता है।
न्यूटन से भी अधिक ज्ञान रखने वाले और उन्नत जीवन शैली अपनाने वाले को संस्कृत कहेंगे या सभ्य, और क्यों? तो यहाँ पर न्यूटन संस्कृत कहलाएगा, लेकिन उसकी पद्धति से जो और लोगों ने लाभ प्राप्त किया, उनके अपनी रहन सहन के तरीकों में सुधार आया, तो वो सभ्य कहलाएंगे, संस्कृत नहीं कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने नई चीज़ की खोज नहीं करी है। तो क्या है, न्यूटन से भी अधिक ज्ञान रखने वाले और उन्नत जीवन शैली अपनाने वाले व्यक्ति को सभ्य कहा जाएगा, क्योंकि ऐसा व्यक्ति न्यूटन द्वारा आविष्कृत गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत के अलावा भले ही बहुत कुछ जानता हो, पर उसने किसी नए तथ्य का आविष्कार नहीं किया है, बल्कि दूसरों के आविष्कारों का प्रयोग करके सभ्य बन गया है। संस्कृत व्यक्तियों के लिए भौतिक प्रेरणा का क्या महत्व है, उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए। क्या है, संस्कृत व्यक्तियों के लिए भौतिक प्रेरणा क्या होती है? मतलब जो लोग नई चीजों का आविष्कार करते हैं तो उनके लिए जो प्रेरणा का स्रोत होता है उनका क्या इंपॉर्टेंस है, वो क्या चीज़ है, क्या इतना महत्व रखते हैं कि उनसे वो कई नई चीज़ों का आविष्कार कर लें। संस्कृत व्यक्तियों का सदा ही यह प्रयास रहता है कि वे अपनी बुद्धि और विवेक से किसी नए तथ्य की खोज करें। अब ये खास तौर से कौन होते हैं, जो क्या कहते हैं आपके साइंटिस्ट होते हैं। साइंटिस्ट नई चीज़ों की खोज के लिए लगे रहते हैं, होता है ना, तो वो उनके नेचर में है। तो अब क्या होता है, इसमें भौतिक प्रेरणाओं का बहुत बड़ा योगदान होता है। भौतिक यानी कि हमारे रहन सहन, खान पीन, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, हमारी भौतिक चीज़ें होती हैं। ऐसा व्यक्ति तन ढका और पेट भरा होने पर भी खाली नहीं बैठता। अब जो व्यक्ति के लिए प्रेरणा ये सारी भौतिक चीज़ें होती हैं, उसको अब ये नहीं है कि अगर उसको पेट भूखा है तो वो करे या खाना, वो बस उसके अंदर ये चीज़ होती है कि वो कोई नई चीज़ खोजे। ये नहीं कि उसको तकलीफ है तो वो नई चीज़ खोजेगा, नहीं, उसके अंदर ये चीज़ जन्मजात होती है कि वो किसी नई चीज़ की खोज करे। उसके लिए भौतिक प्रेरणा का इतना महत्व नहीं होता है और भौतिक प्रेरणाओं के प्रति जिज्ञासु बना रहता है और इस जिज्ञासा को शांत करने का प्रयास रहता है। कहने का तात्पर्य है, उसका पेट भरा हुआ है, उसका तन ढका हुआ है, लेकिन तब भी वो नई चीज़ों की खोज करता है। वो ये सोचता है कि मैंने जो कपड़े पहने हैं या मैंने जो खाना खाया है, क्या मैं इससे ज़्यादा और अच्छा कर सकता हूँ, क्या मैं इससे कई और नई चीज़ें अच्छी खोज सकता हूँ। तो ये उसके लिए महत्व बना रहता है। ये नहीं होता है कि आज मेरे पास कपड़ा नहीं है तो मैं इसकी खोज करूं, उसके पास जो कुछ भी होगा वो उससे बेटर खोज करने के लिए हमेशा तत्पर रहेगा। इसलिए भौतिक सुख उसके लिए महत्वपूर्ण नहीं होते, लेकिन भौतिक प्रेरणा उसके लिए महत्वपूर्ण होती है कि जो चीज़ है वो उससे बेटर कर सके, ना कि जो है वो सिर्फ उतनी ही चीज़ों से सुख प्राप्त कर सके। तो भौतिक सुख और भौतिक प्रेरणा में आप फर्क समझ चुके होंगे। भौतिक सुख का मतलब आज हमारे पास अच्छे कपड़े हैं, खाने के लिए अच्छा खाना है, तो ये हमारा भौतिक सुख है, तो हम चुपचाप शांति से बैठ के इस ऐश भरी जिंदगी का आराम उठाएं।
लेकिन संस्कृत व्यक्ति क्या करता है, उसके लिए ये भौतिक सुख कोई मायने नहीं रखता, उसके लिए महत्व क्या रखता है, भौतिक प्रेरणा मायने रखती है। मतलब जो वो पहन रहा है, जो खा रहा है, वो उसका सुख प्राप्त करने के अलावा उससे और नई चीज बढ़ चढ़ के खोजेगा वो। सिद्धार्थ ने मानव संस्कृति में किस तरह योगदान दिया है, अब किस तरह उन्होंने योगदान दिया है देखिए। सिद्धार्थ राजा शुद्धोधन के पुत्र थे, जिनके पास सुख सुविधाओं का विशाल भंडार था। ठीक है, जो सिद्धार्थ मतलब जो आगे चल के महात्मा बुद्ध बने, उनके पास भाई वो बहुत बड़े राजा थे, राजा के पुत्र थे, सारा भौतिक सुख उनके पास था, सब कुछ था, लेकिन उन्होंने क्या किया, सब कुछ त्याग दिया और सन्यासी जीवन अपनाया था ना, वही चीज। सिद्धार्थ को मानवता का सुख दुखी कर रहा था। उन्होंने देखा कि मैं तो सुखी हूँ, लेकिन और बहुत सारे लोग दुखी हैं, तो वो उनको दुख कर गया और वे इसी दुखी मानवता के दुख के निवारणार्थ के लिए अपने सुख को ठोकर मारकर ज्ञान की प्राप्ति हेतु निकल पड़े, जिसका लाभ उठाकर मनुष्य दुखों से छुटकारा पा सके। तो मतलब सिद्धार्थ को हम बोलेंगे क्या, जो आगे चल के महात्मा बुद्ध बने, वो एक संस्कृत व्यक्ति थे, उनके पास सारे भौतिक सुख थे, सब कुछ था, लेकिन उन भौतिक सुखों को किनारे कर दिया। उन्होंने उनसे उन भौतिक सुखों से प्रेरणा ली, यानी कि भौतिक प्रेरणा प्राप्त करी, अपने सारे सुख छोड़कर उन्होंने उस सारे जितने भी लोग थे जो दुख थे उनके लिए सारे सुखों को ठोकर मारी और उनके दुखों के निवारण के लिए वे घर से निकल पड़े थे। तो इस तरीके से वो एक संस्कृत व्यक्ति थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने बहुत मोक्ष की प्राप्ति करी थी और नई नई चीज़ों का ज्ञान प्राप्त किया था। sanskriti और असंस्कृति, sanskriti के असंस्कृति बनने का तात्पर्य स्पष्ट करते हुए बताइए, इस असंस्कृति का क्या परिणाम होता है। अब sanskriti तो हम समझ गए, अभी असंस्कृति कहाँ से होती है। sanskriti मनुष्य का सदा कल्याण करती है। जब sanskriti से कल्याण की भावना समाप्त हो जाती है तो वह असंस्कृति बन जाती है। अब इसको आप ऐसे समझिए, साधु महात्मा ये हमेशा क्या करते हैं, दूसरों के सुखों के लिए अपने आप को दुख देते हैं, ठीक है, सारे सुखों को छोड़ के। तो वो क्या है, वो एक संस्कृत व्यक्ति कहलाते हैं, वो उनकी संस्कृति है। लेकिन जब यही साधु महात्मा लाभ प्राप्त करने के लिए गलत कार्य करते हैं तो वो क्या हो जाती है, असंस्कृति हो जाती है, क्योंकि उसमें कल्याण की भावना खत्म हो गई, इसमें स्वार्थ की भावना जन्म ले लेती है। sanskriti मनुष्य को सभ्य बनाती है, परंतु असंस्कृति का परिणाम यह होगा कि सर्वत्र असभ्यता का बोलबाला होगा, जिससे मनुष्यता के लिए खतरा पैदा होगा। अब असंस्कृति हमेशा गलत कृत्य करेगी और यह सभ्यता के लिए नुकसानदेह होगा।
sanskriti का कूड़ा करकट किसे कहा गया? किस चीज को sanskriti का कूड़ा करकट कहा गया है? तो क्या है यहाँ पर, sanskriti का कूड़ा करकट उन सड़ी गड़ी परंपराओं और कुरीतियों को कहा गया है जो समाज के विकास में बाधक सिद्ध होने के साथ ही मानवता हेतु अकल्याणकारी सिद्ध होते हैं तथा कुछ लोगों को दबाने का प्रयास करते हैं। तो अब ध्यान से देखिए क्या दिया है, सड़ी गड़ी परंपराओं मतलब जो कहीं ना कहीं हमारे लिए हार्म है। भाई हमारे बहुत सारी परंपराएं चली आ रही हैं, मतलब जो हमारे पूर्वजों ने परंपराएं बनाई थी वो हमेशा हमारे हित के लिए बनाई, लेकिन धीरे धीरे उसमें स्वार्थ परक बहुत सी सारी चीज़ें जुड़ती गई, जो क्या हुआ कहीं ना कहीं नुकसान दे रही हैं हमको। तो अब ये चीज़, अब जैसे हम बहुत सारी चीज़ें होती हैं हमारी सभ्यता और sanskriti में, बोला जाता है कि व्रत रहिए, ठीक है। अब इसको ऐसे आप समझिए कि व्रत रहने के लिए बोला गया, हमारे शास्त्रों में भी लिखा है उपवास रहिए, सब करिए, इससे जो है आपको शांति प्राप्त होगी। तो उपवास का तात्पर्य यहाँ होता है सात्विक भोजन से। कहने का तात्पर्य है फल खाइए, पानी पीजिए और आराम से भगवान का ध्यान करिए। लेकिन आज उपवास का रूप बदल चुका है। कैसे भाई? सुबह सुबह आप अच्छे से काजू बादाम मूंगफली मखाने खा लीजिए, उसके बाद आप पकौड़ी बना लीजिए, उसकी क्या कहते हैं सिंघाड़े के आटे की पकौड़ी बना लीजिए, खिचड़ी बना लीजिए, आलू फ्राई कर लीजिए, चटनी बना लीजिए, पापड़ तल लीजिए। तो ये सात्विक खाना तो नहीं हुआ ना। यहाँ पर व्रत रखने के लिए बोला जा रहा था कि आपके शरीर के एक दिन अगर आप सात्विक भोजन जैसे फल फलाहार करेंगे तो आपके अंदर का जो हानिकारक तत्व है वो आपके शरीर से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। उपवास इसलिए रखा जाता है और मन भी शांत होता है सात्विक भोजन से। लेकिन यहाँ हमने उपवास के नाम से तो तामसिक भोजन किया और क्या हुआ, हमारे शरीर में तो वो शांति नहीं मिली। तो ये क्या हुआ, हमारे लिए तो बहुत सारी परंपराएं दी गई थी, लेकिन फिर क्या हुआ, उसमें हमने अपनी मर्जी से सारी चीज़ों को डालते गए और वो क्या हो गई, असंस्कृति बन गई। तो ये सड़ी गली परंपराओं और कुरीतियों को ही असंस्कृति कहा जाता है। जो बनी तो सही थी लेकिन उसमें अपने स्वार्थ परक हम बहुत सारी चीज़ों को डालते गए, तो ये हो गई असंस्कृति। इसी को sanskriti का कूड़ा करकट कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारा ये प्रश्न पत्र समाप्त हुआ। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस किस तरीके से प्रश्न आपको लिखने हैं, करने हैं। magnet brains आपको अभी तक 100% फ्री एजुकेशन दे रहा था, लेकिन अब आपके लिए वो बुक्स और ई बुक्स भी लेकर आया है। ये बुक्स आपके लिए किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक के सभी सब्जेक्ट के लिए अवेलेबल है। इसमें कंटेंट हमने उम्दा दिया है, लेकिन आपको और ज़्यादा हेल्प करने के लिए हमने इसे अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है। मतलब है कि जैसे हम थ्योरी पढ़ते हैं तो एक थ्योरी बुक हो गई, एक हम लोग एमसीक्यूज़ करते हैं हर चैप्टर के तो एक एमसीक्यूज़ बुक हो जाएगी आपकी। फिर हमने चैप्टर वाइज रिवीजन किया तो एक आपका चैप्टर क्या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन बुक हो गई। तो इस तरीके से अलग अलग कैटेगरीज की हमने बुक आपके लिए रेडी करी है।
तो ये आप बुक अगर प्राप्त करना चाहते हैं, कैसे मिलेंगी, तो इसके नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म दिया गया है। इस फॉर्म को आपको फिल करके सबमिट करना है। आप इसको जैसे ही सबमिट करेंगे, हमारी टीम मेंबर आपसे कांटेक्ट करेंगे इसके रिगार्डिंग। तो आप बुक प्राप्त करिए और अच्छे से अपनी और पढ़ाई और ज़्यादा आसान बनाते चले जाइए। आगे और भी टेस्ट पेपर हैं, साथ में रहिएगा। Thank you for watching, bye bye.